नब्बे के दशक की दो बड़ी एक्ट्रेसेस ने जो है Bollywood के एक बड़े राज से पर्दा उठाया है। किस तरह से हीरोइनों को Bollywood में इस्तेमाल किया जाता था ये बताया है। Mahima Choudhary, जिनका आज बर्थडे है, तेरह सितंबर को अपना जन्मदिन मनाती हैं। वहीं mandakini ने भी कहा है कि कैसे Bollywood में हीरोइनों को कम फीस दिया जाता था, हीरो के मुताबिक से हीरोइन चुनी जाती थी, हीरो तय करता था कि फिल्म की हीरोइन कौन होगी। तो इन दोनों ही एक्ट्रेसेस ने जो है Bollywood की पूरी कलई खोल दी है, बताया है कि कितना फिल्म इंडस्ट्री में जो है पहले के दौर में जो है औरतों का शोषण होता था। ये दोनों एक्ट्रेसेस ये कहती हैं कि आज के दौर में जो है हीरोइन की बहुत अच्छी पोजीशन है, उन्हें पैसे भी मिलते हैं, इज्जत भी मिलती है और फिल्मों में अच्छा रोल भी मिलता है। लेकिन एक हमारा ज़माना था जब हमें चार पांच गानों के लिए साइन किया जाता था, दो चार सीन्स होते थे जिसमें हमें हीरो के साथ रोमांस करना होता था, इसके अलावा कोई और रोल उनके सामने नहीं होता था। इसके अलावा उनको जो पैसे भी बहुत कम देखते थे। mandakini ने बताया है कि उनको एक फिल्म के लिए जो है एक से डेढ़ लाख के रुपए ही मिलते थे, जबकि उ-, उनके मुकाबले फिल्म के हीरो को बहुत अच्छा खासा अमाउंट जो है बतौर फीस दी जाती थी। कई बार उनको ऐसा लगता था कि हम एक्ट्रेसेस जो हैं फिल्मों में कर ही क्या रहे हैं, दो चार गाने और फिल्म के हीरो के साथ रोमांस करने का सीन होता था। वो एक दौर में, उस दौर में Bollywood एक्ट्रेसेस के सामने जो है फिल्म के हीरोज या फिर प्रोड्यूसर्स जो है बहुत उल्टे सीधे डिमांड भी रखते थे और इसका खुलासा जो है Mahima Choudhary ने किया है। Mahima Choudhary ने बताया है कि उस दौरान जब वो फिल्म के लिए किसी प्रोड्यूसर से मिलने जाती थी तो उसमें ये तब कहा जाता था कि हीरोइन का वर्जिन होना बहुत ज़रूरी है, हीरोइन का कोई बॉयफ्रेंड नहीं होना चाहिए था। अगर हीरोइन का बॉयफ्रेंड है तो उसको जो है फिल्म इंडस्ट्री से आउट कर दिया जाता था। ये बात जो है Mahima Choudhary ने बताई। आपको ये बताएं कि Mahima Choudhary जो है साल उन्नीस सौ संतानवे में सुभाष घई की फिल्म परदेस से Bollywood में लॉन्च हुई थी। परदेस फिल्म के दौरान जो है उनको अच्छी खासा जो है कह सकते हैं पॉपुलैरिटी मिली थी। वहीं बाद के दिनों में फिल्म के डायरेक्टर सुभाष घई के साथ उनका नाम भी जुड़ा था और उन्होंने जो है सुभाष घई पे कई आरोप भी लगाए थे। तो कहीं ना कहीं फिल्म इंडस्ट्री में हीरोइन के साथ जो है फिल्म के प्रोड्यूसर्स और तमाम लोगों के जो है इस तरह के आरोप जो लगाती हैं तो कहीं ना कहीं उसमें सच्चाई होती है। बाद के दिनों में एक समय ऐसा भी आया था जब Mahima Choudhary को Bollywood से बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया था। तब सलमान खान और संजय दत्त ने उनकी मदद की थी और उनको जो है फिल्मों में काम दिलाने के लिए जो है किसी तरह उनकी मदद की थी। वहीं mandakini का ये कहना है कि एक समय ऐसा था जब वो फिल्मों में काम करती थी तो फिल्म का हीरो जो है तय करता था कि वो, वो फिल्म की हीरोइन होंगी या नहीं। हीरोइन फि-, सेट पर जो है घंटों इंतजार करती रहती थी और हीरो जो है अपनी मर्जी से फिल्म के सेट पर आता था। और ये जो आपको बताएं Bollywood की जो पोल खोली गई है कोई ब-, नई बात नहीं है, ये बात सब जानते थे कि Bollywood में किस तरह से हीरोइनों का शोषण होता रहा है। फिल्म के सेट पर उनको इंतजार करना होता है हीरो का, जब तक हीरो का आए, वो इंतज़ार करे, मेकअप लेकर वो बैठी रहती थी। लेकिन आज के दौर में जो है ज़माना बदल चुका है। अब जो है आलिया भट्ट, दीपिका पादुकोण, प्रियंका चोपड़ा जैसी एक्ट्रेसेस हैं जिनको उनकी मर्जी से उनकी शर्तों पर फिल्मों में काम मिलता है, मेहनताना भी बहुत अच्छा मिलता है। लेकिन आज भी बहुत कुछ बदला नहीं है। आज भी हीरो के मुकाबले हीरोइन की जो सैलरी होती है वो बहुत कम होती है, उनको उतना पैसा नहीं मिलता। वहीं हीरोइन की फिल्मों को उस तरह से डिस्ट्रीब्यूटर्स भी नहीं मिलते जितना एक हीरो के फिल्म को मिलती है मिलती है। तो कहीं ना कहीं Bollywood में आज भी हीरो और हीरोइन के बीच फ़र्क है, लेकिन पहले के मुकाबले काफ़ी बदलाव आया है। पहले जहां फिल्म इंडस्ट्री में हीरोइन का काफ़ी शोषण होता था, उसको पैसे नहीं मिलते थे, फिल्म में उसको काम मिले ना मिले ये हीरो डिसाइड करता था, लेकिन अब वो ज़माना जो है बदल चुका है। लेकिन कहीं ना कहीं mandakini और Mahima Choudhary जैसी एक्ट्रेसेस ने बताया कि किस तरह से नब्बे का दशक जो कि फिल्मों में उस वो जो दौर था, जो कहा जाता है कि कहीं ना कहीं वो गोल्डन एरा माना जाता है Bollywood का, उस दौर में जो है हीरोइनों का किस तरह से शोषण होता था।